किस प्रकार का आइडिया चैनित होता है इंस्पायर आवर्ड्स मानक में बच्चों इंस्पायर आवर्ड्स मानक में आइडिया चैनित किस प्रकार का होगा आइडिया मोलिक होना चाहिए अर्थात मोलिक विचार नव प्रवर्तन ही आगे बढ़ेगा मुलिक विचार से क्या भी प्राय है मुलिक विचार मतलब आपका स्वैम का आईडिया या विचार अब वो क्या है कि कोई मशीन या गेजट जो नया हो और जिसकी कम्या आपने कहीं महसूस की हो आपने वो घर में महसूस की हो घर के बाहर महसूस की हो स्कूल में महसूस की हो ग्राउन में महसूस की हो कहीं भी किसी मशीन या गेजट जो बिलकुल नहीं है और जिसकी कम्याप महसूस कर रहे हो आपको लग रहा है ऐसा हो जाता तो और सुवीदा जनक हो जाता और बढ़िया हो जाता वो आपका आइडिया होगा मुलिक और बच्चों ऐसा भी हो सकता है कोई कोई उपलग्द मशीन या गेजेट हो जिसको आप बहतर बनाने का एक आइडिया आपके दिमाग में आ रहा हो कि इसमें ऐसा ओर कर देते तो यह ओर अच्छा हो जाता या उसको multipurpose बनाने का बहुत देशी बनाने का कोई आइडिया आपके पास आ जाए कि यह मशीन या गेजेट यह काम तो करी रहा है इसके साथ यह काम भी और कर दे तो और अच्छा रहेगा और कम खर्च में वो सब संभा हो पर्यावन की चिंता करते हो वो सब संभा हो ठीके आर्थिक लाप के साथ वो सब संभा हो तो यह यह भी आइडिया आगे बढ़ सकता है किसी भी तक्निक में सुधार का आइडिया दे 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 तक्निक में सुधार का आइडिया दे दे चाहे वो कितना भी सरल हो चोटी सी टक्निक भी है मतब सुधार का एक छोटा सा अईडिया भी अगर उस टेक्नोलोजी को यूस्फुल ऊपयोगी पना सके मानव के लिए उप्योगी मना सके तो वो आइडिया भी काम का हो सकता है तो बचों हमने देखा कि आइडिया मोलिक होना चाहिए मतलब आपका विचार मोलिक होना चाहिए और बचों धेहन रहे जो सामान्य जारी विचार या प्रोजेक्ट है जो बुक्स में पहले से उपलब्द हैं, जैसे अगनी सुचक यांत्र हैं, जेविक खादे, नीमुसे बिजली, गोबर गेस, पवन चक्की, भुकम सुचक, रेन वाटर हार्वेस्टिंग, वाटर लेवल इंडिकेटर, बचो यह तो पहले सी ही है, यह आगे नहीं हैं, इसलिए आइडियास को इंस्पार आवार्ड्स मानक में सिलेक्शन नहीं मिलेगा, इंस्पार आवार्ड्स मानक में सिलेक्शन मिलेगा केवल उन आइडियास को जो मोलिक होंगे, वे विचार जो मोलिक होंगे, अब मोलिक विचारों पर मैंने अभी बात किया आपके स प्रदेश से इंस्पार आवर्ड्स मानक में राश्टी इस्तर पर चैनित हम कुछ बच्चों से मिलते हैं मैंने उनसे बात की है उनके आइडियास पर हम चर्चा करते हैं आईए दिव्यान्शी प्रसाद हमारे साथ है लो एनरजी पैन एन स्टोर इनों ने बनाया है दिव्यान्शी कैसे काम करता है यहां पर हम अपने फ्यूल को जलाते है कहिसे बहुत कम फ्यूल कर लेगा ठीके है यह हीट को यह तबहा लेगा तबा कास्ट आइरन का बना हुआ है, जिससे कम हीट में जारा गरम होता है, ये बॉक्स जो है, हीट रजिस्टर इन ब्रिक्स इसके आर्ट साइड लगी हुई है, जिससे जो भी हीट रेडियूज होगी, वो बेस्ट नहीं जाएगी, फिर उसके बाद, उसी हीट का यूज कर कि यहां से नना से कौपर पाई तुस्के अंदर से पास किया है, आपने, वो भी गरम होता है, के बॉटर टैंक से जो जुड़ा हुगा है, जिससे हमें गरम पानी खोवाइड होगा तो गर्म पानी भी मिल जाएगा अपने वैसल को भी रख सकते हैं ताकि वह भी घर्म बना रहे हैं खाना वगएरा उसके में दिव्यांशी बहुत बहुत शुब कामना है आपको